इनकी एक चीज मुझे अच्छी लगती है अच्छा सा नाम रखो उस नाम के पीछे काम ना हो तो दीरे दीरे बोलना कम कर दो उसके बारे माई मैं कहता हूँ ना समझ लोग है सब ये तो विशुद भारतियता का हैसास कराता है पूरा हिंदुस्तानी फिल्मों का सीन है मैं मैं इसलिए उसके लिए शिकायत ही नहीं करूंगा सवच भारत अभियान में गांदी जी के चश्मे को हम टांग देते हैं वैसे स्वच्चता की और गांदी जी का चश्मा जरुवत थी चश्मा पहनने की सर अगर टाइम मशीन हो तो वापस चला जाए वो ज़्यादा बेहतर था श्री मनोज कुमार जाजी शुक्रिया पांच मिनट शुक्रिया उपसभापती महद है जब आप पांच मिनट या तीन मिनट कहते हैं तो लगता है जैसे फांसी देने से पहले अंती मिच्चा पूछी जा रही है यह समय आप ही लोग करते हैं जानता हूँ सर आपका दोस्ट थोड़े ही है लेकिन दुखड़ा भी कहार हो आप बोले बोले अब मैं बड़ी खुशी हुई माननियम मंत्री जी यहां है अभी नव नियुक्त मंत्री जी हैं बड़ा अनुभव है हर्याना का और अच्छा भ स्मार्ट सिटी सरकार भी बहुत बोलने ही रही है इनकी एक चीज मुझे अच्छी लगती है अच्छा सा नाम रखो उस नाम के पीछे काम नहीं हो तो दीरे दीरे बोलना कम कर दो उसके बारे में अब अब यहाल में रास्टपती भवन में गंतंत्र मंडप बना साहब गंत चिंतावेक्त की पार्लेमेंट की बिल्डिंग में कल जो हुआ या पिछले वर्ष जो हुआ मैं कहता हूँ ना समझ लोग है सर यह तो विशुद भारतियता का हैसास कराता है कि जब बाल्टी से पानी सर ना समझ सब चेक कर लीजिए गा ना समझ सब अचा मैं वापस लेता हूँ ना एकदम भुपेंद्र भाई इसलिए आपको यहार आना चाहिए मैं यह कहना चाह रहा था कि मेरे साथियों ने साथ इसकी मर्म को नहीं समझा कि छथ टबकड़े है बाल्टी लगी हुए है पूरा हिंदुस्तानी फिल्मों का सीन है मैं इसल सर मेरी दूसरी चिंता है कि स्वच्छ भारत अभियान स्वच्छ भारत अभियान में गांदी जी के चश्मे को हम टांग देते हैं वैसे स्वच्चता की और गांदी जी का चश्मा जरुवत थी चश्मा पहनने की चश्मा वहां रख देने की नहीं गांदी का चश्मा नही नहीं लोगा एक साथ नहीं चल सकती है को कि मुझको नाम लेना भी बुरा लग रहा है सर्थ तीसरी में मंत्री जी को कहूंगा स्ट्रीट वेंडर्स शेहरों की रीड होते हैं उनके साथ मियाई कीजिए नाइस्ताफी हो रही है उनके साथ आपकी नीतियां कुछ बनती है और उस मद में जिसको हम कहते हैं पीएम स्वानिदी आपका एलोकेशन भी 30 प्रतिशत कम हो गया है तो मैं आपसे अग्रह करूंगा उसको देखिए आई-ई-सी स्वच्छता में आई-ई-सी में एलोकेशन कम हो गया है अमरुत में आधा काम भी नहीं हुआ है जा सकता जब तक ग्रामीन पलायन ग्रामीन अर्थवेवस्था उस पर आपकी नजर नहीं होगी आपकी पकड़ नहीं होगी तब तक शहरों में लोग आएंगे आप एकुमेडेट करने में फेल करेंगे आपके बदले कल को हम हो तब भी वो दिकते होंगी मैं एक चीज़ और भी उसमें कहूंगा संपती का असंतुलन भी शेहरों में बहुत दिखता है सर एक चीज़ और कहूंगा हमारे शेहर जब बनते हैं कोई बिल्डिंग बनती है तो आपको श्रमिक लगातार चाहिए मजदूर लगातार चाहिए और वो मजदूर जब आपको बिल्डिंग बना के देता है उसके बाद वो मजदूर आपको भारी लगने लगता है वो जहां रहते हैं उसको आप सलम कहते हैं और उस सलम को अपनी नाजरों से दूर करना चाहते हैं सलम हमारी नीतियों पैदा करती हैं सलम में रहने वाले हमारी आपकी तरह के लोग हैं उनके बारे में साफ होना चाहिए और यह सेटलाइट मेट्रोपॉलिस नहीं कि एक स्लम रिहाबिलिटेशन किया दिल्ली से 40 किलोमीटर दूर जाके रख दिया कैसे काम करेंगे कैसे रोजगार चलेगा तो यह चीजें सीवर ड्रेनेश के बारे में कई साथ ही बोल चुके हैं मुझे तो अकस वो ज्यादा बेहतर था मैं और एक आखरी चीज करूंगा सर आजादी के बाद अपने देश में मल्टी कास्ट मल्टी कम्यूनिटी हाउसिंग सुसाइटी बननी शुरू हुई थी सर आज वो सारी चीज़ आखरी 30 सेकेंड सर आज वो सारी चीज़े खत्म हो गई जातियों के नाम पर हाउसिंग सुसाइटी है समुदायों के नाम पर हाउसिंग सुसाइटी है और कुछ समुदाय के लोग किसी भी सुसाइटी में नहीं रह सकते ये हमारी राजनीत और नीत नेताय कर दिया शुर्या सर जाए ABP गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी